पूरवांचल को क्या मिला कि इन योजनाओं को 2022 में सरकार लेकर के आई और इस बार क्या बड़ा हो सकता है जी राजिंत। पूरवांचल को विक्सित करने पर सरकार का विशेश फोकस रहा है और पूरी उम्मीद है कि इस बार भी रहेगा चुकि 2024 में लोगसबा चुना हो है प्रोफेसर यामिली अगरवाल अमारे साथ है वो बताएंगी कि किन चीजों पर इस बार पूरवांचल में बहुत फोकस र रहेगा कोशिश की जाएगी कि जो उनके आसपास की जगे उनको भी बढ़ावा मिले कि इस रहा में इस तॉर्पे ये भी कोशिश की जाएगी की शिक्षा और सुआस्त का सर बहतर किया जाए है और जो उनकी cities हैं जो भी जिनमें वो रह रहे हैं उनके अंदर जादा से ज्यादा जो है एक development हो सके smart civic facilities की smart cities के द्वारा और ये भी कोशिश की जाएगी कि जो रिवर्स हैं उनको जो है सनक्षन दिया जाए उनको बचाया जाए और उनके जो जहां पर वो जाती है उससे क्रिशी को भी फाइदा पहुंचे वो भी कोशिश की जाएगी काशी एक religious प्रियाग राज है और गोरगपुर भी कोई कम religious importance नहीं रखता है मुख्यमंतरी जिस पीट के महंत है गोरगशनाटी को भी विश्वपरसित है नाद संप्रदाय का सबसे बड़ा स्था और मेट्रो वारांसी और गोरगपुर में कैसे बने इसके लिए पिछली बार पैसा था अब इस बार भी आपको लगता है कि बिल्कुल मेट्रो प्रोजेक्ट के अलावा जो रोड्स की facilities है या कोई और जे ट्रांसपोटेशन की facilities है वो सारी facilities को जह है कोशिश किया जाएगा ब बिल्कुल बिल्कुल राजिन देखें ये बार बार जा जा रहा है कि काशी मत्रुआ पर्याग्राज के लिए कुछ बड़े आइलान हो सकते हैं और मेट्रो प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने पर भी सरकार का जोड़ होगा ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी